दूर दूर तक फैली वादियां और उस पर बिछी बर्फ की चादर आखिर किसे अच्छी नहीं लगती। लोग दूर दूर से इस नज़ारे को एक बार अपनी आंखों में कैद करने के लिए खींचे चले आते हैं। पर पहाड़ों की खूबसूरती बढ़ाने वाली इस बर्फ का सफ़र बहुत पेचीदा होता है। कई प्रोसेस से गुजरने के बाद ये वादियों में आपके दीदार के लिए अपनी खूबसूरती बिखेरती है। इस बर्फ का दीदार करने सैकड़ों टूरिस्ट देश विदेश से हमेशा आते रहते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि बर्फबारी क्यों होती है और यह खासकर पहाड़ों पर ही क्यों होती है? अगर नहीं तो आज जानने वाले हैं ये सब कुछ इस वीडियो में। बने रहे वीडियो के लास्ट तक। सभी जानते हैं कि सूरज की गर्मी में समुद्रों, झीलों, नदियों, तालाबों और अन्य स्थानों का पानी लगातार भाप बन जाता है। जब पानी भाप बन जाता है तो उसका वजन हवा से हल्का हो जाता है। यह आसमान में ऊपर चढ़ जाता है और तापमान के अनुसार ये भाप बादल बन जाते हैं। ये भाप बर्फ में बदल जाते हैं। जब ऊपर का तापमान फ्रीजिंग पॉइंट पर होता है, यह बर्फ में बदलते ही भारी हो जाता है और फिर नीचे की तरफ आने लगता है। छोटे छोटे स्नोफ्लेक्स एक दूसरे से टकराते रहते हैं और हवा में बिखरते रहते हैं, जिससे उनका आकार कम हो जाता है। इसलिए एक राज्य में दो स्थानों पर दो अलग तरह की बर्फबारी होती है। गर्मी के मौसम में सभी लोग पहाड़ों की तरफ जाते हैं क्योंकि पहाड़ों पर मौसम ठंडा होता है। सर्दी के मौसम में पहाड़ की चोटियों पर बर्फ जम जाती है और जबकि मैदानों में यदि ओले भी गिरे तो कुछ घंटों बाद वह पानी बन जाते हैं। सवाल यह है कि पहाड़ की चोटी ठंडी क्यों होती है जबकि वहां पर कोई पेड़ नहीं होता और सूर्य की किरणें पहाड़ की चोटी से सीधे टकराती हैं। भौतिकी का नियम कहता है कि मैदानी इलाकों की तुलना में ऊंचाई वाले इलाकों में वायु विरल हो जाती है, जिसके कारण वायु में ऊष्मा को ग्रहण करने की क्षमता कम हो जाती है। यही कारण है कि पहाड़ की चोटियां ठंडी होती हैं। वहां धूप होने के बावजूद सर्दी का एहसास होता है, जबकि मैदानी इलाकों में वही वायु सघन हो जाती है, इसलिए पेड़ पौधे होने के बावजूद गर्मी ज़्यादा पड़ती है। सरल शब्दों में समझने की कोशिश करें तो मनुष्य को सर्दी या गर्मी का एहसास सूरज की धूप के कारण नहीं बल्कि हवा के कारण होता है। यही कारण है कि सूर्य और पृथ्वी के बीच अंतरिक्ष में गर्मी नहीं बल्कि ठंडक होती है। इसी कारण पहाड़ की चोटी पर जमी हुई बर्फ पिघलती नहीं है क्योंकि वहाँ हवा का दबाव कम होता है। मैदानी इलाके चारों तरफ पहाड़ों से घिरे होते हैं। इसके कारण मैदानी इलाके प्रेशर कुकर की तरह हो जाते हैं, जहां हवाएं पहाड़ों से टकराकर वापस आती हैं। सर्दी के मौसम में जब बादल छा जाते हैं और हवा नहीं चलती, तब सूर्य की किरण धरती तक नहीं पहुंच पाती है, फिर भी तापमान बढ़ जाता है। अब आपको बताते हैं कि बर्फबारी सिर्फ पहाड़ी इलाकों में ही क्यों होती है। बर्फ उन स्थानों पर अधिक गिरती है जो इलाके या तो समुद्र से काफ़ी ऊपर होते हैं या फिर ऊंचाई पर होते हैं। वातावरण में बर्फ काफ़ी अधिक बनती है, जिसका एक छोटा हिस्सा ही नीचे पहाड़ों पर गिरता है, बाकी हिस्सा बारिश के रूप में नीचे आता है। आपके मन में यह सवाल उठना लाजमी है कि बर्फ बनती है और वह नीचे बारिश बनकर गिरती है। इसका कारण है कि वातावरण में मौजूद ओजोन की गर्म परतों के बीच से जब बर्फ के टुकड़े गुजरते हैं तो यह बर्फ पिघल जाती है और बारिश के पानी में बदल जाती है।
जबकि ऊंचे पहाड़ों में तापमान पहले से ही 0 डिग्री से कम पर होता है, इसलिए वहां बर्फबारी होने लगती है। दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें।